अकाश्वानी का एक जरूरी प्रसारण एक हफ़ते से आंधरा प्रदेश में हलचल मचाने वाले तूफान की वज़े से उभे गोदावरी की जिलाएं कृष्णा गुंतरू प्रकाश जिलाओं में एक और हलचल मची है तो दूसरी और रायल सीमा के चित्ता और कडपा जिला की हालत बहुत खराब हो चुकी है थोड़ी देर पहले तेलांगना के वारंगुल प्रांत के सारे गाओं पानी के भाहों से पूरी तरह से तबाह हो चुके हैं गाओं के लोग वहां से बच कर निकलने का प्रयास कर रहे हैं और बहुत सारे लोग उनकी मदद के लिए वहां पहुँच चुके हैं खबर आ रही है कि वहां की संचार विवस्था पूरी तरह बिगड़ जाने की वज़े से उस गाओं का संबंध शेहर से पूरी तरह से कट चुका है खबर आ रही है कि रेल की पट्रिया पूरी तरह डूप जाने से एक ट्रेन भी दुरगटना गरस्त हो गई है जिसमें सैकुरों लोगों की जान जाने की उमीद जताए जा रही है हालात इतने खराब हैं कि सहायत दलों का भी वहां पहुँचना मुश्किल हो रहा है सरकार अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रही है उमीद यही है कि हालात बहुत जल सुधरेंगे अबरें गघ्ट है जल यद ए उज 202 अबżaएंगे आप़षए यजदवरेंगं लोगजओ ङाएंगे पर भापा,शे को जहाँ मैं। कर दोडने जब बता लिया लोग, अपहे खोलिया जोलिया खोलिया ओकnes बता बता लुल कर लुब बता है थपय क attends बता है कर दो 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 कर अजयेड़ाटवाफड़ाफ़ाफवाफड़ाऊवाफड़ाफवाफ़ाफ़ाफवाफ़ाऑज़ाफवाफ़ाफ़ाफ़ाफ़ाफ वसकेया वर वेचत ही हुदाहाफफ़ाफ़ा रियुANSके वेचत हाँ टू means it could be कि अगसे दोपे भी ग wreं भागो कई अ भागो को कि अगए नगे ज अगसे पी फिष्दो को भी मुड़िए प्रोचा फिए थांग कर देए। कर दो जो कि अ सकत्राम कर दो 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 से दो से ताफ लुट कि अ कि अ खा कि अ लुट कि अ खा कि अ अ लुट झाल एक युर्ग चाल सावता है कर दो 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 पॉपार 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 ना पॉपार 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 शो क्रोट से लोगा दीजिए अगर आप जीवित रहोगे सर्कार आपको वापस घर बना कर देगी जरूर देगी आप होस्रा रखिए सक्षिक हो जाएगा यहां के लोग यह कह रहे हैं कि आप इनके लिए भगवान बंद कर आए हैं सर्कार काफी लोगों को ना बचाने का अफसोस है मुझे और सिवे डिफेंस के द्वारा लोगों को मदब्न हुचा रहे हैं उस्मानिया के पीजे विद्याते सिर्दार और उनके वित्रों द्वारा कई लोगों की जान बचाई जा चुकी है सच में उनका यह प्रियास बहुत ही का वैसे यार तू अपने पडोसी को पटाने की बहु कमाल है क्या आएगा नहीं वह रात दिन मेंद कर रहा हुआ वह विचारा है पीछे मून के देख आ गया जनाब एंट्री देखो इनकी इंदुमती भानुमती जिसका पति चुप करो आगे अपना एरो वैसे क्या इंदुमती सच में मुझसे प्यार करती है इंदुमती नही इसे कहते है असली दोस्त सबसे किया है तुझे भी करेगी समुद्र मंथन से अमरित बाहर निकल गया लेकिन भानुमती के दिल से मेरा प्यार क्यों बाहर नहीं निकल रहा है तिक तो तेरा दूप जाना ही से रहेगा बाबुजी भगवान की नाम पर कुछ दे दो अंकल आप रामचंद्र जी है ना क्या आपने हमें पैचाना हम आपको कैसे भूल सकते हैं बाबुजी आप तो हमारी लिए भगवान हो आप इस तरह मैं अकेला नहीं बाबुजी आधे से ज्यादा हमारे गाउं की लोग यहां के बस स्टेंड पर और रेलवे स्टेशन पर मेरी तरह भीक मांग रहे हैं लेकिन पेपर में तो खबर चपी थे कि पीडिफ लोगों को सेंट्रल गवर्मेंट और स्टेट गवर्मेंट बहुत मदग की हैं पेपर में जितना चपता है उतनी मदद अगर गरीबों को मिल जाती तो हमारा देश कब का सुधर जाता है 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 कि अगर कि सो लोगों की मतद से दो जार लोगों को निप्ताना चाहते हैं ये लोग जो कर दो दो नहीं जुँआ जुच्छ अजुट मैं सर्य ना हाँ हुआ यह यहाँ यहाँ विराजमान आदमी ओरते बच्चों सब को मेरा प्रणाम इस फोटो में कौन है परकाला पुर्शोत्तम यादव यानि इल्यास पप्पू यादव है प्रजा सेवा के लिए इनका बहुत बड़ा दिल है मैं अच्छी तरह से जानता हूं वैसे ही आप लोग सब जानते हैं कि आंद्रा राष्ट्र में जो तूफान का कहर आया है वो कितना बुरा था बापरे वरंगालू जिला तो मैं क्या कहूं बहुत घर बरबाद हो गए वहां पे आपको मैं क्या बताऊं आपको ये बताऊंगा जरूर कि इन्हों ने उन पीडितों के लिए खुद अपने पैसों से पाच करोड का इंतज जाते हैं अगर ऐसा शक्स आपकी एसेंबली में बैठा तो देखिए क्या होगा सब का कल्यान हो जाएगा आप सब खुश हो जाएंगे और वरंगालू इलेक्शन जो आने वाले हैं उसके लिए अगर आप इनको वोट देंगे दिल से पप्पू यादव जी को तो हमारी प बहुत बड़ी पार्टी दिया है आप सब के लिए और इसमें हम आपको अमंत्रित करते हैं और कहते हैं कि आप इन्हें वोट देकर जरूर जिताइए वो भी भारी बहुमत से और इसली के साथ तालिया हो जाएं जहां बात हैं बहुत अग्शे अ यह हमारे देश का भाविश्य तो फार्म ने इसके परिवार को निगल लिया अब उससे भी भयानक बात है तूफान पीड़ेतों की मदद नहीं से निकल लिया है दो हजार पीड़ेतों की मदद के लिए भेजा हुआ सामान सो लोगों तक भी नहीं पहुचा क्योंकि वो कुत्तों को फेकते हैं वैसे फेका जा रहा था उस भीड में मरने वालों में से ये भी एक है नाम मिहेर विक्रमादित्यसिंग प्रसाथ अधी रात को भी उठाते थे तो ये बिना रुके कबीर के दोहे आसानी से बोल जाता था तीसरी खक्षा में पढ़ता था 220 वरकिंग डेज में से एक भी दिन स्कूल नहीं छोड़ता था ये था उसका भाविश तूफान में किन हालात का सामना करना पढ़ता है यहां एसी हॉल में बड़ी बड़ी बाते करने वालों को क्या पता आसमान में उड़ते होए देखेंगे तो नीचे हर्याली ही दिखायतेगी एक बार जमीन पर तो आओ कड़वा सच में दिखायतेगा इस दुरगट्टा के बारे में मुझे कता ही कुछ पता दी था इसके लिए मैं बहुत गहरा शोग प्रकट करता हूं शर्बिंदा हुए कि अभी अमजत का फोन आएधा तूफान में मदद करने वाले उस पपुयादो के लोग सारा माल लौरी से स्टेट के बाहर लेकर जा रहे हैं कर याँ वहां मदद नाम मिलने की वज़े से लोगों की जान जारी है और तुम लोग माल स्टेट के बाहर ले जा रहे हो इमांदारी से लौरिय पीछे ले लो नहीं तो क्या करेगा मार देगा क्या मारूंगा नहीं लेकिन मौत से मुलाकाट जरूर करना है एक का हाथ दूसरे का पैर और तीसरे की तद दिमाग इन्ना से ही भाट डाली थोड़ी देर में तुम्हारा भी यही हाल होगा अगर हमें रोकने की भी कोशिश के लिए तो अगर बढ़े राजमेता जो नहीं कर पाये वह तुमने कर दिखाया इसके लिए शुकरिया कौन है रे वो लोरी से हमारा अनाच चुराने वाला कौन है कौन है कोई बताएगा कौन है यह यह भाई मेरा नाम जिद्दी नानी है 42 साल के उमर में मुझपर 42 केस लगे है मेरा कोई नहीं है ना मा बाप है ना भगवान है मेरा कोई भी नहीं है अपने जीजा की खुशी के लिए यहां के नियोजक वर्क के मंतरी को मैंने मार दिया जानते हो किसलिए यहां के बायो एलेक्शन में उनको जिताने के लिए तोनो मेरा बैक्ग्राउंड जाने के बाद कोई भी वोटर लिस्ट में दिखाई नहीं देता मुझ से या मेरे जीजा जी से पंगा मत लेना अभी तक पंगा नहीं लिया था लेकिन अभी पंगा लेना चाहता हूं इसमिल अजय कुमार है यह एमकॉम टॉप राइंकर है इसी काउं का है आने वाले एलेक्शन में तेरे जीजा के ओपोजेशन में खड़ा रहे गई है अच्छा है काफे दे दुआ खेले हुए खेलते हैं देखते हैं तो यह सोच रहा हूं तो मुझे खुद को डर लग रहा है फिर मिलते हैं एपार से लिए आज़ी का इसमार को भाट है एपार से आज़ी का इसमार दाना थे इज़ी कुछना थे आज़ाई वमारा भी पिछह बाल दो है और कौन हो सकता है, पप्पू के आदमी होंगे, नॉमिनेशन की लास्ट डेट तो कली है ना क्यों बे, तुम चारों राजनीती में कदम रखकर इलेक्शन जीतना चाहते हों क्या राजनीती आनी स्कूल में मास्टर जी का का हुए रेट्टा मार कर, उसे उस तरह से लिखना ये समझाए गया, ऐसा नहीं है मेडस करने पढ़ते हैं, बॉम्स फेंकने पढ़ते हैं, ओलिंग बूस को क्याप्चर करना पढ़ता है, दारू और पैसे दोनों बाटने पढ़ते हैं ये सब कुछ तुम कर सकते हो, मैं कर सकता हूँ अरे कर सकते हो क्या, बोलो आप रुखी जीजाजी, तुम्हें इस उमर में क्या करना चाहिए? लड़कियों का पीछा करना चाहिए, टीजिंग करना चाहिए, प्यार करना चाहिए, लेके भाग जाना चाहिए, अगर वो ना माने तो उसके चेहरे परेशित फेक दो, उसके पेट में चाकू भोग दो, यहां क्यों आए हो जीजा जी वुर्ट जिसके पास है उससे मिटिंग करना चाहिए इससे क्या काम है बोलो तो इससे मार दू कितने लोग होंगे दस लोग होंगे बस बोलो तो अभी मार देता हो सब को अरे नहीं जल्दबाजी मत करो मेरे करेक्टर का इंट्रोड़क्शन थोड़ा सदूंग ना अपने आप निकल जाएंगी खोली की गली में जनम हुआ मवालियों की बीच में पाला बड़ा मजपन से एक ही चीज बहुत अच्छे से जानता हूं मैं वह मर्डर करना देगो और ध्यान से सुनो तुमने अपनी डिगरी पाने के लिए जितनी महनत की है ना आज इस पोजीशन में आने के लिए मैंने भी उतनी ही महनत की है इमानदारी से मेरी बात नहीं मानी ना तो मा कसम कोई जिंदा नहीं जाएगा मेजे में बात आ गई चलो गल्टी हो जाओ हो जाएंगे जी जाजी क्यों हो जाएंगे ना है अगर नहीं हुआ तो इसका यह हो जाएगा है चलो रहे चली जी जाजी आइए हुआ अब हुआ उयकर अब था पागल हो क्या मेरे घर में मेरे बेट्रूव से तरह जाएगे में आ गए हैं तुम्हें तो अभी क्या ये तुम सब किस से बंगा ले रहे हो जानते हो अट जाओ हटो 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 कुछ बोलो यार अरे क्या चाहिए क्या चाहिए भाई बोलो देखो अगर कुछ है तो बैटके बात करते हैं न है तुरिया याद गिरी औरे का मर गए सब कर सब अभे कुछ तो बोलो मैं अपने बारे में कुछ बताना चाहता था हमारे कैंपस में कदम रखने वाले तेरे गुंडे कभी वन पीस में वापस नहीं गए उसके बाद कभी किसीने कदम रखाए अभी नहीं हमें उक्साना मत अरे बापरे ऐसा होगा तो कैसा चलेगा देदाजी देदाजी कुछ तो बोलो ना उनकालेज के सारे स्टूडेंट को बॉंब से उड़ा दूंगा कुछ तो बोलो इसार destenser saint बोलो इसारे कॉलेज को ही बॉंब से उडवा दूंगा गया उनकालेज को यहाँ पूलेंगे ऐसी खामुशी से सो बॉंब तो लाखो ब्रिटिश वापस लोटकर भाग गये वह सिधात पिना चश्मा और लाठी का महत्मा गांधिये मामूली बंदा नहीं है हथेली में समंदर दिखाकर चला गया है उसी समंदर में जाके डूब बरो देखो सले साब उशके होते हुए न हमारा जीतना मुष्किल है नहीं जीत पाए तो उसे मौर देंगे हमे गुंडा कर दी नहीं राजनीती करनी है उसने हम सब को जिसतरह सैलेंटली मारा है हम भी उसे सैलेंटली ही मारेंगे तो फिर क्या करने बोल रहे हो इस लोयर के मुताबिक बॉम और तर्वार छोड़कर गांधी बनकर बैठ जा क्या देखो इलेक्शन होने तक हमें गांधी बनकर ही रहना है उस सिद्धार्थ की गैंग को बांध कर जनता से सिंपथी लेंगे समझ गया जीटाथी मैं भी थोड़ा राजकरन जानता हूँ वही यार अब मैं जीजाजी पर बॉम फेकूंगा और लगेगा कि उसने फेका है मतलब दी जादी आपको कुछ नहों ऐसा बॉम फेकूंगा लेकिन तुम्हें मारने के लिए उसने बॉम फेका है कहकर अटाइम्टू मडर केस में फसा देंगे तो फिर तुम खुद किसी एक केस में जेल जाकर वहां से प्लान करो बॉम फेकने का क्या एडिया दिया है कोई और दूसरा केस किस लिए तुम्हे को मार के अटैम्टू मडर का केस ले लेता हूँ क्योंकि तुम्हें काम करो जाकर पुलिस स्टेशन पे रिपोर्ट लिखवाओ थिए! फरुष तुम यदो! जिर सा बमार्ट! फरुष तुम यदो! जिर सा बमार्ट!! वुरुष क्म्ट Хорошо! वुरुष क्म्टाओवन स csak valleys चलो जल्दी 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 से बीज़ें तेट आपने अपने आखों से देखा ना उस सिधार्त और अजय के लोगों ने मिलकर उनके पाटी ऑफिस के सामने खुद की गाड़े में बॉम रखकर मुझे मारने के साज़े शरची है इधर जंता की सेवा करने की वज़े से ही ऊपर वाले ने बचा लिया मुझे स्टूडेंट्स को राजनीती में आना चाहिए इस सारे साथियों को अरेस्ट कर लिया है अरे यार क्या है ये सिधार्त को देखे बेने हिलिंग नहीं बूल रहे हैं सर्थ कि अवे क्या कर रहे हुँ लोगों को कैसे काबू करना है हमारे होम मिनिस्टर अच्छे से जानते हैं वैसे आप को आने सार प्रसाद आईएस पी एटू होम मिनिस्टर नमस्ति सार आजा सिधार्त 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 अपने स्टूडेंट्स के सपोर्ट से तुमने क्या पा दिया सलाकों के पीछे बैट गए ना एक दो तीन चार चार तीन दो एक जैसे उल्टी गिंती कर रहे हो और मैं शहर में गुंडगर्दी करके जीत कर होम मिनिस्टर बन चुका हूँ तुम्हारी लाइफ ओडर को बदलने वाला लौ एंड ओडर अब मेरे याद में है और सबसे पहले कल कोट में तुम्हें फांसी की सजा दिलवाने में इस्तिमाल करूँगा कोट तक क्यों जेजा जी आप ओलो तो अभी इसको यहीं खत्ब करता हूँ पप्पो क्या पकपक कर रहा है जीत के खुशी में ठीक है खुश हो ले चाहे तू जीते ही या मैं जनता की भलाई होनी चाहिए और ये मेरा फैसला है अपने बाल तो साले के साथ काम पे लग जा मतलब अवे क्या सोच रहे हो क्या कल से मैं बागलों की तरह जनता की सेवा करूंगा ये सोचा क्या मेरा ड्रेस बदल चुका है लेकिन मेरी आदते नहीं बदली खल्चल मचा दूंगा जितना मिलेगा उतना खाऊंगा हाथ में आएगा तो गठक जाओंगा पप्पो बोला है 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 जाले साब आजी अपने प्लान के मुताबिक तुम्हें थोड़े दिन और जेल में रहना पड़ेगा है तीक है जी जाजी यह दिखो मेरा सेल पूरी है ना आपके होते हुए क्या कमी जोफा दिया है पलंग दिया है टीवी भी दिया है वह देखो मधुरी मा 12 रुपे पहली रात के बाद 15 रुपे कुमारी कन्या 20 रुपे सविता भाभी यह थोड़ा कोश्ट्री है सार इनसे काम चला रहा हूं जी जाजी जाजी जा सेल में आइश करूंगा चल ठीक है टखवे जा जल में रूल्स है काय के रूल्स यह मेरा साला इसके लिए इतना भी नहीं कर पाया तो काय का मंत्री में हां अब निकलो क्या है कि तुम्हारा हम से बात कर लो है इधर हो चलो तुम कैसी हो डालिंग क्या कर रही हो प्रसाद कलकोट में पेशी के लिए से डात के सेक्योरिटी के लिए कौन जा रहा है एसीप पूर्णिमा सर तेरी तो टेटवा दबा दिया ना तो जो खाया है सब का सब यहीं बाहर निकाल देगा बोला ना मैंने कुछ नहीं किया जबर्दस्ती है क्या क्या बोला मेरे साथ जुबा चल अब पैंट उतार वर्ना तुझे भी जंडे की तरह तोड़के रख दूगी उससे धार्थ का कुछ पता नहीं चला भाई उसके माता-पिता अमरीका में रहते हैं अगर किसी ने भी ऐसा कहा कि उससे धार्थ का कुछ पता नहीं चला तो उसका भी यही हाल होगा देख लो चलो जाओ जल्दी और जाकर उससे लेकर आओ सर रुमाल दीजे सुनो बेटा शादी की तैयारी हो गई है सब तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं मंगल स्रान के लिए आजाओ बेटा आता हूं माजी आता हूं कि अभी हाथ खून से रंगे थे और अब हल्दी के पानी से हाथ दो कर फिरे लेने जा रहे हैं कि अभी है अभी है तैयारी कर दो कि अभी है झाल कि मैंसे सर जी बकरी कसाई बकरी कसाई पर भरोसा करके इतनी खूपसूरत छोरी इस पप्पू से कैसे पढ़ गई क्या कहते हैं आप अमा वस्या के दिन अंधेरे में देखा होगा उसने कलर दिखाई नहीं दिया होगा बस गई अबने में अज़ा प्रण एज़ा तो गया है लेकिन जवान लगते हैं परसों मिनिस्टर की कसम खाए थी आज शादी की खाएंगे क्या फर्फड़ता है इस शोर क्या मचा रख था है तुम स्टूड़न्स का यहां क्या काम हो मिनिस्टर जी की शादी है अम सब शादी हैं यहां जाओ हुआ जाओ जाओ सारे स्टूडेंट्स आपसे बहुत प्यार करते हैं हमारी गाव में बस आपी की चर्चा है मेरी दादी कहती है आपसे मेरी शादी हो ना मेरा भाग्या है अगरु कर शादी श्मा करुछनील मेरी थिससी मेरा करते है औरनीमा पूर्णीमा पर देखो वहां खड़ा है वह देखो वह रहां सिधार्थ वह देखो वहां है वहां देखो जागरभण उसे अब इतना परिशान मत हो यह सर हो लड़का यहां नहीं आ सकता मैंने चेक कर लिया है आप रिलाक्स हो जाए अरे पंडित जी शुरू कीजिए ना मूं क्या देख यह अजो अरे बहुत हो ना अज़िया ऐसे अजया वह दिखाईनाई दे रही है यह बोलो ऑब बहए दिखाईनाइब या खुणड़ों से किसी गोभी बहुत जाने मत देना अच्छा से ढूंडो वाडू किसीने मेरी वरम को देखा वह यार शादी की साली पहले थी माते पर सोने का ठीका था और हाथ में छूडिया हाँ दो हाथ हैं दो पैल भी है एक चूटी भी है पता दो ओने मा जिर्थार्थी मेरी वरम को उठा कर ले गया होगा वो देखो वो रहा काड़ी में पपो जाए को लेकर बाद रहे हैं पर पीछा करो पजाए कोई मजे बचाओ यह बहुत बड़ा नेक्सलाइट एरिया है सर यहां जगे जगे पर बम लगाय होते हैं ऐसे में हमने गाड़ी चलाई ना तो हम सब की जान जा सकती है तरी की जिंदगी में मुझे पसंद करने वाली कोई पहली लड़की मिली बीवी बनने के पहले ही उठा कर ले गया हो अब थोड़ी देर में पूरे देश को पता चल जाएगा जो बीवी को नहीं बचा पाया वो देश क्या बचाएगा यह सारे यही बात करने वाले हैं ना का ट्रोल में हूँ वो लड़की फुद अपनी मर्जी से शादी कर रही थी अगर ऐसा है तो दुलहन को उठा कर लेकर जाने के क्या जरूरत हुई तेरोरिस्ट की क्या जरूरत होती है क्या जरूरत होती है कई तरह की दिमांड पूरी करने के लिए उसने ऐसा किया होगा यानि यह सिद्धार टेर्रिस्ट है सर वो निमा बोलो अहां वह बहुत बड़ा खलनाएक टेर्रिस्ट है मुझे अभी अभी इंफोर्मेशन मिली है अध्यान से सुनिया सब लोग सिद्धात उस तड़की को लेकर गया ऐसा च्छापना मतलब भागा कर ले गया ऐसा मत्छ किकि कि अवर्ग का नहीं है मेरा हाथ चोड़ो पाले जा रहे हो मुझे जोड़ू इवगार इवगार नहीं कि अचाल तुम्हारी शकल देखके मैं पहचान गए थी तुम्हाधरान सेशन के पॉकेट मारों यह बात नीचे भूळ देते मुझे वहीं पर तुम्हारे मुझ पे मार देती मैं पहाट चलने से तो बच जाती वैसे भी मेरे पप्पो के सामने ये सारे गहने कुछ नहीं है तुम तो बचने ही नहीं वाले ओए कहां जा रही है और कहां जाओंगी फिर वापस जाके मोरत निकालना पड़ेगा इस बार मोरत मैं निकालूंगा बैठ जा मतला तुम मुझे न बाई ने मुझे बताया था क्या तुम वही हो ताड़ी तो नहीं है फिर नहीं होंगे तुम्हें मुझे क्या काम है कहीं तुम मेरे साथ कुछ गलत तो नहीं करोगे न कहीं रेप या मॉर्डर नहीं करोगे न कार भी सकता हूं पेकार में याद इला दिया तुम मुझे ढरा रहा था सब कोर्द संघ़ कर सकते हूं मेरे गाउ में सब मुझे डरते हैं समझ गया ना किसी समंझ पाओगे मैं दिखाओं गी तो समझोगे क्या खाते हो तुम एंदें से किस चीज से बने हो तुमने इसे भी तोड़ दिया कोई कोई बचाओ मुझे, कोई बचाओ, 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 बचाओ मुझे, चिल्लाना बनकर, वरना तुने जो बोला ना, लोग करके दिखाऊंगा, चल, चल, मुझे बानी से डर लगता है, चोड़ो, चोड़ो, मुझे डर लगता है, चोड़ो, मुझे डर लगता है, चोड़ो, तुम्हारी हिमत केसी भी मुझे हाथ लगाने की, तुम्हें मुझे छुआ, अब मेरा पूरा बदन अब अवित्र हो गया है, अब बगवान अपे क्या कर इस पापी से मुझे बचाओ मेरे पप्पु ने मुझे ऐसे पूल की तरह रखा और तुम ने मुझे चुने की हिमत कैसे की पूरा आप अविंद्र कर दिया तुम्हारा ऐसे किया ना तुम्हें छोड़ूंगी नहीं जल से मिस्टर यह वो नहीं मैं गुड़ नेम वरलक्षमी गुड़ नहीं चलेगी या नहीं और क्या गरूंगी हवाईजा सोड़ी ना आने वाला है अगर मेरा पपु होता ना तो मुझे हेलिकॉप्टर में घुमाता पैसे के लिए शादी कर रही है वो भी एक कारण है चलो मेरा उन्हें हां बोलें का कारण यह है कि जब उन्होंने मुझे पहली बार देखा था ना तुम तुम पागल हो क्या शादी की बाद दादी मा से मेरे लिए की इस तरह से हमारी शादी तैह हो गई और दीरे दीरे हमारा प्यार बढ़ता गया वो मुझे हर रोज शाम को फोन किया करते थे उनकी फोन के लिए मैं शुकला जी के दुकान पर इंतजार किया करती थी जब जब उनकी फोन की गंटी बचती थी मेरी धड़कने और भी प्यार करने के बाद ही वो मिनिस्टर बने वो मिनिस्टर बना गुंडा गर्दी करके एक पुली स्टेशन में फाइल चेक कर उसकी तुम जानते हो श्री कृष्ण भगवान को उन्होंने भी बहुत सारी साड़ी चुराई थी लेकिन जब द्रौपती का वस्तरहरन हो रहा अगर यह चीज किसी को गलत लगती है तो वही चीज दूसरे को सही लगती है अरे लड़की है यार उसके साथ में हम करेंगे करेंगे जो हमने पिछले में दिखाते हैं अरे नहीं यार इसके साथ में हम वह करते हैं अच्छे तो मेरी मदद करोगे हमें क्या बेवकुल समझते हो अगर चाहिए तो दारू लेकर पीलो मतलब पीलो तुम लोग मेरा रेप कर दोगे अगर यह मान जाएगी तो रेप कैसे करेंगे ए सुन तुम तेजी से दौर कर भागो हम तुनों पीछा करके तेरा रेप कर देंगे हब कर दो है रुण कर आए अब लोग आगए ऐह लड़ी मेरा रुको आप अ लुको अब लोग आगाए हवाँ बनाली मोग आखे लाँ आखे लाँब और रुको आखे अ वहाँ होँ हाँ इस पूरे जंगल में हमसे बढ़ा गुंडा कोई नहीं है तो दिखुरा रडाज कि इस पूरे जंगल में हम से बड़ा गुंडा कोई नहीं है तो हम तुम्हें बता कर दिखाई क्या मतलब अमार्णों होता है मुझे देलनैंट भुलकारchar समज्चियो क्या तो यह MAажу तो नही तुम्हें चलिए मार्जों को बनाते हो चले मार्जों को तेरे गाउं का नाम कि अपने गाउंवालों की तरह हुश्यारी दिखाने की कोशिश की ना तो बुरा हाल करूँगा चल एरे छुड़ा के जाओ ना का बसा दिया ऐसी रहेंगे क्या जादू तो ना किया होगा यार मिस्टर गोपिचन उस तरफ छोकरी का कुछ पता चला नहीं मैडम सब जगा ढून लिया लेकिन वह कहीं पर नहीं मिला पूरब की और देखना बागी है जल्दी जाओ ओके मैडम मिस्टर कांसी राम पूरब की और एक भी कोने को मत छोड़ना हर तरफ अच्छे से चान बी मिल गई मेरी होने वाली बीवी की पायल मिल गई मुझे कितना पागल है उस लड़की की पायल ही मिली है अभी और देखो इसकी खुशी का ठिकाना नहीं अगर लड़की मिल जाएगी तो यह तो खुशी से पागल ही हो जाएगा पुर्णिमा कोई शक नहीं है मेरी वरम यही कहीं आसपास मिलेगी उनका पता चल गया है सर वो पुरव की ओर गए है वो देखो वो रही मेरी वरम मरम भाग जाओ भाग जाओ वाँसे बाग जाओ जाओ ज़वर मेरी चलंटी चाहूँ बाग जाओ अरे, बॉम फेगो उसके उपार अराब, तुम बिलकुल मत धबराना वाराब, बुम पार बॉम पार बाराना बॉम बॉम एकार जाना झाल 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 प्रूप प्रूप झाल कि जुक है कि ठिया ला थाक मैं तो हाँ उैओ कि आप है हाँ कि अ दित जब हाँ कि अ सर अभी अभी हमारे आदमी ब्रिज तक पहुंच गए हैं अब आगे क्या करना है कि ब्रिज के किनारे पहुंच के कूदने बोलो ठीक है मिनिस्टर जी कह रहे हैं कि ब्रिज के कोने तक आने पर वहां से कूच जाओ सर्व वोल्य को जाओ आओ जाओगीने पुरा खना केली खतम करते का क्या वोली हाँ नहीं कुछ नहीं तुम खाव नौप पीकर जब इसे नीन लगेगी तब मैं बाग जाओंगी यह पुरा तुम ही खतम कर दोगे क्या तू भी पीना चाहती है नहीं नहीं मैं तो ऐसे पूछ रही थी तुम इसे पूरा पी जाओ फिर मैं आशे में सो जाओंगा और तू भाग जाएगी ठीक है भाग जा पपू का नहीं मिल पाएगी कोई जंगली जानवर भाड़ के खाजाएगा अार्व तो इतरा कर नाश्वा और इसने कुछ गलप्त यह तो हाओ हुआ है नहीं हुआ हुआ हाँ नहीं तो इन कपड़ों में परी लग रही है तो मतलब तो तो पड़ी लेखिया ना मेरी बात नहीं समझ रही नहीं समझ आई वहीं मतलब तू वो तू क्या कह रहे थी तू मैंने क्या कहा था कि मैं कुछ करूंगा सोच रही थी न मैं किसी से कुछ नहीं कहूंगा तू भी किसी से मत कहना कि इसी को कुछ पता नहीं चलेगा मिस्टर मेरे साथ कोई चला की नहीं चलेगी हां अच्छे काम करते करते बोर हो गया हूं सोच रहा हूं आज बुरा काम भी करी लेता हूं मैं तुम्हारे हाथ जोडती हूं प्लीज मुझे छोड़ दो मैं भी हाथ जोडता हूं अपनी मर्जी से करने दे अझाओ ज Зएयां contemplता हूं अजय जोड़ भी हाथ से लुम्हारे हुआनि जड़ositives हुआता हुआन से उचिति हाई जडम रमोल्शों अभ Bitte सुआते हुआनि व्याव तुम मुझे सच पिताओ, तुमने कुछ किया तो नहीं ना? जब तक कुछ करूँगा नहीं तब तक यह शांत नहीं होगी तुम्हारा जाकेट की तरह बताओ ऐसे कैसे कायब हो गया हुआ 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 है यह पकड़ो तुमारा जाकेट और पजह यहां से जाने दो यहां नहीं हो तो क्या हो लेकिन मैं तुम्हारा सबक सिखाने क्यों हां तुम खुद को बहुत बड़े गुंडे समझते हो तुमने अभी तक मेरी ताकत नहीं देखी है ऐसे कसके फखड़ूंगी ना तुम्हें तुम्हारी तो जान ही निकलाएगी मैं पावरफुल हीरो हुआ हुआ है मैंने कई सारे लोगों को मार गिराया और कबटी में मुझे कई सारे सरफिकेज भी मिले अब भी तुम्हें मेरी पावर दिखाती हूं और तुम्हें मांदेती हूं अब खुद है कि अब कि पाए अगे घाइ पुट उए घाइ बखल भी चुरू। जो ऐार्ड़ उतारी delा vale parecer कोीज़ 5 जिए जिए हम्म – जिए बहर भी सेख्छा प्रॉफ खाल – जिए-घज लगह स्वाफ – बहर राश बहर भी सी बहर भाल – जिए-दिर यिंए कि देख लिया ना चारों तरफ बॉम लगवा दिये मैंने एक भी कतम आगे वड़ाए तो फट जाओगे इमानदारी से कहता हूं मेरी वरम को छोड़ दो और मेरी तरफ आने दो मा कसम मैं तुम्हें माफी देलवा दूगा अरे अरे क्या कर रहा है जितने बॉम्म्स लगें उन्हें दिवाली के पटा के समझ रहा है अभी इसका पावर बताएंगे ना तो अकल ठिकाने आएगी पूर्णिमा लगता यह किसी से ने डरता मैं इसे अपनी बातों में हो जाता हूं चुपचाप शूट कर देना नहीं सर अगर गलती से बुलेट उस बॉम पर गिर गई तो आपकी होने वाली के तो टुकड़े टुकड़े हो जाएंगे नहीं ऐसा नहीं होगा मैं तक गिंती गिनऊंगा अगर तुम नहीं माने ना तो हमारे पुलेट से उम अकेले मरोगे समझ लेना अब तक तुमने जामेज़ पा रहे हो हमारे प्यार के आगे हार मान जाओ मना तुम मारे जाओगे जो भी होगा हम दोनों के साथ होगा गिंते शुरू एक दो तीन चार्ज बाच छेड़ साथ अब साथ फेरे किसने लिए गिंती तो इसने की नहीं है फेरे उसने लिए अब तब शादी हो चुकी है क्या हाँ क्या हाँ अब इसे जिन्दा नहीं छोड़ूंगा सर्परें पोब पर पहरत दिया हूँ क्या करो कुर्णिमा कहा जारी हो अच्छा हुआ फस गया काम तमाम अच्छा हुआ इससे पीछा जुटा भागो यहां से वरब प्यार प्यार महबबत बड़ी बात कर रहा था ना दिखा प्यार आराम से चल कर आजा ना तू वहाँ जा वहाँ खड़ी रहे हुआ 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 जा बात कर रहे जए कर दो! तुझे तेरी जान भीक में क्यों दे रहा हूं जानता है क्या भीक में दी होई जिंदगी के बारे में सोच के तु पल-पल मरेगा इसलिए स्टूडन्ट्स राजनीती में आएंगे तो तू उसके साथ क्या करने वाला था वही हश्र तेरे जैसे गुंडे का भी कर सकता हूं मैं असली शादी तो आप शुरू होगी तुमारा नाम क्या है शकुंतला कि अधार्थ कहा है अरे बताओ सिदार्थ कहा है अरे बताओ सिदार्थ कहा है अधानी कुछ नहीं से पता होगा ने एक को भी माच छोड़ना जब कि दांगे तोड़तों टाहिस परतोंग। दून के मावूलों इंसान नहीं है हो मैं मिनिस्टर्य को इंस्तुर नहीं हूं को पंपू यह था को माल करें तुन है तो इस इस तीभा क का रही है ऑड़ी इस पागल है क्या तू तू एक पहान इंसान है कहकर आए कवान से बात करके तुझे इस पद्वी पर बिठाया मैंने मिनिस्चर बनाया अगर मैं अपनी पुजिशन पर से रहूंगा तब जाके तू से रहेगा नहीं तो हम दोनों सलाखों के पीशे हटकरिया पहन कर पैठे रहे द functioning तो फयाक होगी तो अमलिक पलटके मारेगी। इस की पालीटिक्स पॉलेटिक्स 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 ज dos देटर्ट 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 अजिए जीजाजी मुझे जियल में रखकर मेरे हाथ बाठ दिये विसाब जानने के बार भी चुब रहा तो तल्वार मौफ करेगी लेकि बॉम नहीं निकल चुका हूं अपनी पहर को अपने साथ नहीं लाया तो मेरा नाम नानी नहीं हाँ चिन की तकलीफे देखकर हम राजनीती में आये थे उनके हालत तो पहले से भी ज़्यादा खराब हो चुकी है पब्लिक भी हमें ले करके कनफियूस है असल में हमारे सिध्धान्त क्या है और उनके रास्ते क्या है पता ना चलने की वज़़े से सिविल डिफेंस से हमारा कमाया हुआ नाम ये खराब हो चुका है क्या कर सकते हैं जंदा की मदद करने के लिए हमने राजनीती में कतम रखने का फैसला किया है ना हमारा पहला लक्ष वह ही है किसी भी हाल में उन्हें मदद करना फिर चाहे हमारी जान भी क्यों ना चली जाए बस हमारे सिर से टेरिरिस्ट का दाग अटाना है और यह सारा खिया धरा पपो यादव का है अगर हमने यह साबित कर दिया तो राज नीती से उसका काम तमाम हो जाएगा और यह साबित करने के लिए हमें कहीं ना कहीं से सुबू डॉण नहांगे सब काम पे लग जाओ तुने लड़की को कैसे जिला होगा अले पूरा दिमा खा गई है उसे संभाल कर रखना पड़ेगा वरना हमें मस्का लगा कर भाग जाएगी एक बादा हम नाव से गुजर रह थे वह इतने खुबसूरत थे कि बस मेरी आखें उन पर थाम गई कोछ और तो नहीं थामाना था मेरी ना और उससे मेरी नतनी गोदावरी में गिर गई चलो पीछा चूटा मुझे बहुत रोना आया कि इतनी चोटी सी नतनी पूरे गोदावरी में ढूंड रहे थे किसी औ अब रो तुम तो उल्टी बात करते हो एक भाप교 मिला ना तुम तो गय तो मैं क्या है रही थी? नकी नतनी किरिय और मैसे फिरा दिल दे दिया और बहुत अच्छी है पाता है मैं उस्से रोज मिला करती थी और बहुत पारकुत है और पता है क्या हुआ था हम लोग ना एक बार गुलाब की मिले थे तुम शर्माती बहुत हो तभी परता है को मेरे पास आकर मुझे क्या बोले बताओ तुम क्या मांगना चाहती हो बोलो बोलो लड़की को पड़ाने के लड़के ऐसा ही बोलते हैं तब मैंने क्या मांगा जा तुम से बोला होगा कुछ और मांग लो तुम सब की सोच बस इतनी सी है लेकिन तुम्हें पता है उन्होंने मेरी लिए अपने प्यार के लिए क्या क्या किया हुआ छाण काट गुलाब को लाल गोलाब बना दिया उन्होंने किसका काटा अरे खुद का개они कान अरे बस भी करो सबह होते हिस पहला काम होता है किसी का गला काटन सोगा वहां-का देगा उनका दिल कभी नहीं समझ बाओगे खुद को जलाकर समने वाले को रौश्नी देने वालों स है उसमें जर्भी है चलो यह तो तुम मानते हो तुम लोग जो पागल हो है तो हमने प्यार से दूर हो तो पागल पर है था हूं मेरी पवित्र प्यार के बारे में मैंने तुम सब को बताया यह गल्ती हो गई मारिश में च्छाता चाहिए धूप में च्छाओं चाहिए हर मौसम में किसी को मारना हो तो नानी चाहिए आज जी जाजी की आखों में खुशी देखनी है और तुम्हारी आखों में मौत तू दो गया ठीक है तो हो जाए लेकिन मरने से पहले मेरी बात सुने भाई इसकी बात मत सुनना आप क्यों बातों से ही मार देगा क्या अगर इसकी बात सुलीना तो चिकन गुनिया हो सकता है अच्छा, चल मार के तो दिखा? जाएगा, ये भी ने कर पाएगा, जिन्दा लाश बन जाएगा, फिर हमारे लैब में प्रैक्टिकल्स के लिए काम आएगा, तो आज आ रे, देखते हैं तेरे कॉलेज में मेरी लाश जाएगा या तेरी लाश? किअ हम प्राई जाएगा जाएगा, एज हम एपान से लोगा है, तेरी प्रैक्टा है इवे ने जा उ está आ फिर देरेविक आ छुरे दो जाएगा इवे तेरी लाश जो फिरेन ठान भाएगा ता राएगा लाश जो एड़े घराऊ जो जो आ आएगा ऑे है कॉ इज़ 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 झाल सकता वो जो जाल सकता की युई अगल उयाँ बाथ काफ़े एल Ó अइच, हा-ई-एजि फह‍श वह‍श वह‍श की 000 कमी में У् – अबस भी कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो है क्रिट कर दो इसे बें भॉद्ट थाँ कर दो अज़ो से नहीं को करें भॉट बॉपला है जह जहुड़ा है झाल बॉब झाल कर दो! बचर बब़ो! कर दो! रुँआ! बचल! मअँआ! उस बुजदिल पपु यादव उन्हें नानी के वज़े से हमें फसा दिया है लेकिन नानी जेल में था वो बाहर कैसे आया पता करो इस हालत में हम कहा चुपेंगे पूरा स्टेट हमारे लिए चपा चपा चांद रहा है अपना ख्याल रख लोंगा तुम अपना काम करते रह और मेरे कॉंटेक्ट में रहना और हां मेरे कॉंटेक्ड में रहना पॉइंट ब्लांक्रेंज भी आपके सामने खड़ा करूंगी सिर्फ पांच सेकंड में वह आपके सामने होगा, सर रिचा, उसे पता नियुक्त किस से पड़ाएं आ उसे पड़ा है। वह हैर बार हमारे हाथों मे आकर निकल जाता है, पता नहीं वह कब पकड में आएका。 अरे तो करना क्या चाहते हूं सबजी बना के खाना चाहता हूं क्या कुछ भी पूछ रहा है अगर तुझे तेरी हिरोईन जिन्दा चाहिए तो मेरी डिमांड पूरी करनी पड़ेगे क्या है डीमान जान का पेसं करता है अरे पसं क्या जान है मेरी वो तो अगर तु फिर से उसके साथ शादी के मंडप में बैठना चाता है तो जैसा बोलता हूँ गैसा कर बोल इसको जान से मारूँ कौन से मिनिस्टर को मारूँ या किसी पुलिस ओफिसर को मारूं, बोले तो मैं सीम को मार दूं गया, जान देना मेरे लिए मुश्किल काम नहीं है, मारना जलाना, कोई भी काफ, चुट की मैं करता हूं, कहे तो पुलिस टेशन में बॉमर रखा दूं, या किसी एरपोर्ट को रवा दूं, बोल, तेरी वर और मेरी डिमांड वही है, तुने जनता को वादे किये, लेकिन उन वादों को निभाना तो भूली गया, पहले मेरी बात सुन ले, दस करोण मांगेगा न, दस करोण दूंगा, दस कोंट्राक मांग, बीस कोंट्राक दिलवाउंगा, शहर के बस पचास एकर जमीन मांगेग अगर किसी आईटी पार्ग के समने कुछ एकर जमीन चाहिए न, तो 500 एकर दिलवाउंगा, अगर स्टूडेंट पॉलिटिक्स में आना है न, पचास सीट्स दिलवाउंगा, ठीक है, लेकिन ये कैसी डिमांड है, कहता है जनता की सिवा करो, दियोए वादे पूरे करो, ये सब मुझसे नहीं होगा, मेरी दिमांड जो है वो पूरे कर, दोबारा फोन नहीं करोंगा, अपना काम खुद कर लोगा, ठीक है, एक बन मेरी वरम से बात तो करा, पपू, तुम कैसे हो पपू, वरम, मैं तेरे बिना नहीं जी पाऊंगा, वरम, मुझे तुमारी बहुत य ये राक्षिस मेरे साथ कब क्या करते, बस तुमारे प्यार का साथ है, मेरे पास पपू, देखो, तुम बिल्कुल माटरो, मैं तुमें, बरम, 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 अरे बात तो पूरी करने दे, काफी बाते हो गई, मैंने जो बोला है वो कर, पपू, हलो, हलो, सर, ये डिमांड पूरी करने के लिए हमें कम से कम सो करोड चाहिए, सर, दे दूगा जितने रुपए चाहिए, सर, स्टेट में उतना बजट नहीं है, सर, उसकी इच्छा पूरी करने के लिए काला धन निकालना पड़ेगा, निकाल दूगा, मेरी वरम के लिए काला धन तो क्या कि अचानक से आपको जनता के सेवा करना याद आ गया और सब बहुत है रान है इसके बारे में आपका क्या क्या रहा है मेरी परस्नल लाइफ को जनता के लिए कब का मैंने त्याग कर दिया देश का कल्यान करना ही मेरी लाइफ का मकसद है पाल तु बातों के लिए टाइम नहीं है अरे पपूश आजांसे कम नहीं है उसने ताजमहल बनाया था और यह तेरे लिए गलियों में सडक बना रहा है चाई कि अरे ऐसे मूर्तियों कितना खड़े होने से तो अच्छा है कि जाओ जाकर कुछ काम तो करो अवे लेबर का खक्चा तो बचेगा सपने में पपव आया था क्या नहीं तुम आये थे पाटी बदल दी सपने में तुम हम दो प्रेमियों की पवित्र प्यार को समझ कर यह जान गये थे तुम की प्रेमियों को अलग कर ना गलत है और फिर तुमने हम दोनों की बहुत दूमदाम से शादी करवाई और तुमने हमें आशिरवात भी दिया तुम्हारी इतने अच्छे करम देखकर मैंने खोद अपने हाथों से तुम्हें खाना भी खेलाया इसमें एक ही बात अच्छी है तुमने हमारी शादी करवाई वही तो अच्छा तो लगे गाई ना ये हथकड़िया खोलो काम है मुझे क्यों अरे अब हर बात तुम्हें बतानी पड़ेगी खुझ ले और यह मुझे कहां हो रही है पेशरम आदमी ऐसा कोई पूछता है क्या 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 करूं कितने दिन हो गया सुरज देखकर बसे सड़ क्या है है चछ्फ बोल रह estamos कोई पागल पंतों नहीं को न। तुम्हारे साथ है तुम्हारे डारो है ना है साहरे हुर बूरे काम करते हो तुम अच्छे काम करते रहेंगे तो बहर हो जाएंगे है है अपक्केश है कैसे कि हुआ बताओ तुम्हारे शादी हुई है क्या मेरे तो बच्चे भी है क्या मैं जूट इन जूट मद भूला तू मुझे तुम्हारे बारे में सब कुछ पाता हैं तो क्यों पूछ रही है पागल होगा है हुआ है तुमने कभी अपनी जिंदेगी में किसी से प्यार व्यार किया है क्या सब ठीक तो है ना नहीं इज निकल जाएगे ना इस पपो के उम्र क्या है वो मैंनी बताऊंगी बोड़ा हो गया है वो वैसे दिखने में तुम ठीक ठाक ही हो पपू जितने नहीं हुआ है वैसे भी आजकल के लड़कियों की पसंदी कुछ और है तो मैं थोड़ा बदलना पड़ेगा यह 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 गुस्टा ना इसे कोई फार्दा नहीं होता लड़कियों से थोड़ा प्यार से पीशाना पड़त नेखो कैसे भग जाएगी तुम्हार पास और यह घ़ा जाएगी तुम्हारे साथ दिलको छोरी करना मतलब बो क्या होता है वो मतलब मैं बताती हूँ, प्यार मतलब जर्ने की तरह कभी सूपता नहीं है, वो समंदर की तरह होता है, हमेशा भरा पुरा, प्यार मतलब एक नाजुक विशय है और ये तुम्हें बिल्कुल नहीं पता होगा, उसके लिए आपके पास बहुत वो चाहिए होता है, वो कर रही है सीधा बताना का रही हूं सीधा इस बता यह न मैं बुझे लगा तुपागल है लेकिन हां तुप यार पागल है वैसे प्यार्व्यार जैसे कोई चीज नहीं है थोड़ा बाहर आकर देख दुनिया में क्या चल रहा है सब कुछ पता चल जाएगा बहुत मानली तुम्हारी बाते जब देखो बस डाटती ही रहते हो तुम तुम कभी प्यार से बात नहीं कर सकते अगर आप जैसे युवानेता राजनीती में आ जाए तो हम जैसे आम इनसानों के तो भाग ये खुल जाये साहब बाबुजी आपने हमारे लिए इतना कुछ किया हम भी आपके लिए कुछ भी कर सकते हैं आपने हम सब के लिए जो कुछ किया है, हम जिन्दगी भर उसका आइसान नहीं भूलेंगे. आपको यह नहीं रगता कि आपके काम करने का तरीका गलत है, यह नेक्सिलिजम को पढ़ावा देता है? क्यों मनिसम। इस विशम में आपका क्या कहना है? इमानदारी से सेवा करो, वरना राजनीती छोड़ दो. अगर गलत काम नहीं करें, तो आप चुपा क्यों रहे हैं? हम टेररिस्ट नहीं है, वो साबित करने तक करना पड़ेगा. राजनेतिक नेताओं के मन में डर पैदा करके बड़ा बदला व्लाया जा सकता है. जाने माने अपरादी पप्पु यादव ने भी डर के मारे पबलिक के लिए अच्छे काम करने शुरू कर दिये हैं. बिल्कुल ऐसे ही, बाकी के MLA और MP ने भी जंदा की सिवा में ध्यान देना शुरू कर दिया है. विरोधी पार्टी वाले ये समझ रहे हैं कि सिदा के धमकी के पीछे कोई अध्रश शक्ती है. जैसे ही उसका फोन आता है ना, रिकॉर्डिंग शुरू कर देना. कोके सर. एक बर खाली हाथ लग जाए, बताता हूँ मैं. ए, रुक, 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 रुक. पप्पू, कामाम छोड़कर मेरे फोन का इंतजार कर रहा है. ए, दिद्दार, देखो तुमने जो कुछ भी कहा न, वो सब मैंने कर दिया. अब तो वरम देदो. देखो, तीन बईने तक शादी का मूर्थ नहीं है. अच्छा, तु एक काम कर. अब इसी वक्त इस पट से राजी नामा देते हैं, और हमेशा के लिए राजनीती छोड़ते हैं. ए, तुकड़े, तुकड़े करके तुमारे बाहर फेट दूँगा. सिर्फ बातें करेगा, या मीटिंग भी करेगा. ओ, ओ, सुर बदल गया तेरा. ऐसी बात नहीं है, सिदाथ. देखो मेरे पत से, तुमको क्या तकलीफ है? तकलीफ मुझे नहीं है, जन्ता को है. चार लोगों को अंदर करके काम खतम हो गया, ये मत समझ. अब क्या होता है, आगे देख. आज तक तो मैं अकिला ही तेरा दुश्मत है, अब तो मेरे जैसे सौग्या हजारों पैदा होगे. तो आज गीती मैं कुंडा करती करने हैं, आलों को करता हैं के. सेर, सेर, आराम से, आराम से. वो हमें बेवकूफ बना के, कही नस्दीक से ही बात कर रहा है. आप कंटिन्यू कीजिये. कम ओन, कम ओन. तीक हो सितार, ही का सब्सक्राइब. जाया मेरा पथ छळा जाए, लेकिन मुझे मुझे मेरी वरम बिल जाएंगी. लेकिन... चलो, आए. तो पुम्ह नहीं साथ आओ. आप आप आतर! अम्हें एख दो. आप श्यादा. करें एंग में आतर. अरे वरम के कपड़ ने सार जड़ा ये देखिये शिट ये तब पुलिस हेट कॉर्टरस में ही था अरे इससे ज्यादा इंसल्ट और क्या होगी अभी अभी सिधार्थ को लेकर एक बड़ी न्यूज मीडिया में आ रही है अभी तक सिधार्थ ने वर्व लक्षमी के साथ अपने आपको सरेंडर नहीं किया है हाई कोट ने बताया है कि बॉम ब्लास्ट केस, जेल से भागे हुए केस और वर्व लक्षमी के किटनेपिंग केस में सिधार्थ को मोस्ट वॉन्टेड क्रिमिनल घोशित कर दिया गया है और शूट एट साइट का ओडर आ चुका है हाई कोट ने फॉट एट आज के बाद तेरे लिए शूट एट साइट का ओडर पास किया है पॉम ब्लास्ट केस ने करवा था, कुछ पता चला? उस पप्पो के साले के इस्तिमाल करके हमें इस केस में बसाया है और कोट में उसने ये प्रूव किया है कि उसे में वो दूसरी केस पर चेल में ही रिमान में था ज़रा मुझे दे, मेरी बास सुन, हमें ख़बर मिले कि वो तुझे जान से मारना चाहते है तू होश्यार रहना उसे मैं देख लूँगा तू अपने लोगों को अलट कर ठीक है क्या भूला कोट ने 48 घंटे के बाद मुझे मारने का ओडर दिया है मैं तुझे सिर्फ 24 घंटे दे रहा हूँ तूने जो भी मुझ पे इल्जाम लगाए हैं सारे हटाले कौन से इल्जाम लगाएं कितना भूला बन रहा है जैसे कुछ पता ही नहीं है तुने मेरे सिर्फे जो टेर्रिस्ट का इल्जाम लगाया है वो तुझे खारिच करना होगा यह तुबारे पास क्या सुबूत है कि वो इल्जाम मैंने लगा है जो तेरे बगल में खड़ा है ना टूटा फूटा नानी वही मेरा सुबूत है एए एए जिद्दी नानी चुपचाप सच बोलते हैं एक बार तो तेरे हाथ पैर तोड़ चुका हूँ अगली बार एक एक पुर्जा उखाड़ दूँगा ए पपो तेरी हिरोईन मेरे पास वन पीस में आई थी ना लेकिन तेरे पास टुकड़ों में पहुँचेगी आम जनता का अच्छा करने के लिए मैं तेरे साथ कुछ भी बुरा करने को तयार इसको देखो कमाल की परसनलेटी है यार आस्पिटल में डरने के बज़ा यह तो खुश हो रहा है बॉड़ी में वाइब्रेशन हो रहा है सब रेडिय है आउं क्या आई से हो कहा है आजरी से लेफ्ट कि इसरी अश्यों में अपनाकि आजरी अश्यों में प्लाटreten भुह ओमायो मोर। हुआ हुआ हो मायो अे, जलो, मैं, ये, पदोने पुम कात्स वारा हएंगा। कि अे, अे, राच कार्णक वराओंगा, हो स्बाहा हुँ 8 apropो तू तेरे जीजु की आँखों में खुशी देखना चाहता था ना वो तेरी आँखों में मौत देखना चाहता है आउ, देखलो, वो मेरा सालानये, किसी आउर की राश्युक्त चाहता है किया वो चली गई होगी ट्रेन जाने से पहले हमें उसे बता देना चाहिए बारिश हो रही है ट्रेन लेट होगी इसको ऐसे ही छोड़ दें क्या इसे कल से पहले होश नहीं आने वाला प्यार नहीं तो कुछ भी नहीं जिन्दगी सुनी है पपो ऐसा निकला इसे लिए नहीं रो रही हूँ अश्या ताप हो रहा है इसे लिए भी नहीं रो रही हूँ यह सोचके रो रही हूँ कि मैं गाउं केसे जाओंगी अब इक धोके बास के साथ भागी हूई लड़की को माफ कर पाएंगी साथ इतना सब होने के बाद कहाँ जाने के हमत मैं कैसे लेकर आँ सब को मुह में कैसे दिखाऊं यह तो पपो को सुना चाहिए अब पपो क्या करेगा हाँ अब जो भी कुछ करना है ना उट तुम ही करना ह बिलकुल परी लग रही है चलना है हाँ हाँ इतने दिन तक सिद्धार्थ के मुवमेंट समय क्लियरली पता नहीं चले इसलिए वो हमारे साथ खेल रहा है अब उसका रूट क्लियर है वो पक्का कल सुवा हाई कोट आएगा हाई कोट जाने वाले रास्ते को ब्लॉक करो और उस पर फोकस करो चारमिनार ब्रिज, पुराना पुल, मदीना होटल, सिटी कॉलेज, इन सारी जगों पर नाकाबंदी करो यूआ राजदीती में आने चाहिए ऐसा कहने वाले, होम मिनिस्टर पपुयादो पर बॉम से अटैक करके, फिर पपुयादो की मंगेतर को किन्डैप करके, पूरे स्टेट में संसरी पैदा करने वाले अफरादी, सिधार्थ को सरेंडर होने के लिए हाई कोट द्वारा द मुझे कोट में कड़ घरे में खड़ा रहना चाहिए था, लेकिन टीवी के जरीए आपके सामने आयों, इसलिए माफी चाहता हूँ मैं कोट में आने से पहले पपू यादा और उसके आदमियों की सच्चाई सब के सामने लाना चाहता हूँ, क्योंकि मेरा यही मानना है कि न्याए अभी तक मरा नहीं है, इसलिए मैं चाहता हूँ टीवी के जरीए आपके सामने पेश रहूँ प्रोसीड 2001 में बने इस नए एक के तहट, मैं इस तकनीक को इस्तमाल कर रहा हूँ, आपको कुछ कहना है, जो भी कहना है, साल साथ कहिए किसी बड़े इंसान निगा है, कि ये देश आलसी हट्टियों वाले युवा का बिलकुल नहीं है, हमारा है ये देश, विदेशी बैंकों में पैसे छुपाने के लिए देश को गिर्वे रखने वाले नेताओं का नहीं है, हमारा है ये देश पुलिस को खरीद कर दो टके के अत्याचार करने वाले भाड़े से खरीदे गए घुंडो का या राज नेताओं का नहीं है हमारा है ये देश बाप मर गया तो बेटे को, पती मर गया तो बीवी को, भाई मर गया तो भाई को सीट देने वाले पॉलिटीशन का नहीं है हमारा है हम युवाओं का है लेकिन हम किस जमीन के बदले में सौधा कर रहे हैं दूसरे विश्वयुद में न्यूकलियर बम धमाके से नष्ट हो चुकी हिरोशिमा नागा साकी जैसी जमीन या कुरुक्षेत्र के युद्ध के बाद धर्मराज को मिली हुई जमीन नहीं चाहिए नहीं चाहिए हमें हमें चाहिए सुजलाम सुफलाम सचसे शामलाम जैसी दिखने वाली भारत की जमीन क्या वो जमीन हम बेचने देंगे? विदेशियों को हमारी जमीन बेच के हम खुदी मजदूर बन रहे हैं एक जमाने में किसार ने चाहल बेच के कितना कुछ कमाया होगा फल बेच के भी आम इंसान खुशी से घर चला रहा था लेकिन आज सोचते हैं राजनीती में जाएंगे तो पैसों की बारिश होगी पुलिस को देखकर आम इंसान भी डर जाते थे लेकिन आज नेताओं को देखकर पुलिस वाले डर जाते हैं बडमाश गुंडे लोगों नो मिलके राजनीती को युद्ध भुमी बना दिया है यहां तक कि आम आदमी राजनीती में कदम रखने से डरता है इन हालात में जंता की सेवा की इच्छा रखने वाले विद्यार थी इंटिलेक्ट्योल्स समाज सेवक यही तो है जो देश की सेवा कर सकते है जो इस देश के लिए जान लुटा सकते है जिनके खुन का एक कत्रा इस देश के लिए वफातार है कईयों ने तो शादी भी नहीं की क्योंकि उनके लिए भारत देश है उनका घर है और यहां की जनता उनका परिवार ऐसा नेता चाहिए जिसने सरकारी घर-गाडी सब कुछ ठुकरा दिया हो देश की सिवा करने के लिए हम ये कैसे भूल सकते हैं कि ये देश महात्मा गांधी, शामा प्रसाद मुखर जी और डॉक्टर बाबा साहिब आमेड कर का देश है सर्दार वल्लब भाई पटेल, सुभाष शंद्रबोस, लाल बहादूर शास्त्री, अब्दुलकलाम आजाद, भारत के इन सब पूतों को हम कैसे भूल सकते हैं हमें ऐसे नेता चाहिए आज का युवा कहता है, इस देश में कुछ नहीं हो सकता लेकिन इस देश में सब कुछ सही करने के लिए, आज हमारे जैसे युवाओं को ये कदम उठाना पड़ा है, यौर ओनर चलो, माना कि तुम राजनीती को दोश दे रहे हो, लेकिन तुमने जो किया, वो भी तो गलत है ना मैं जेल से भाग कर अपने रास्ते का काटा हटाने के लिए आतंगवादे नहीं बना, जिन्हें सही वक्त पर मदद नहीं पहुंचे, उन्हें मदद पहुंचा रहा था, और इतना ही नहीं, एक बात और, कानून पे भरोसा रखके, एक सच्चे नागरे के तरह सबूत जाते थे, अपने बेहन को छोड़कर, मैं तुम्हें चाहता था, और तुम अपने साले का ही गला खोट रहे थे, तुम्हारे लिए मैंने क्या नहीं किया, जिन्हें जी, इस स्टुडेंट को फसाने के लिए, तुम पर बॉम फेकने का नाटक करके, इन लोगों नहीं बॉ सिद्धार्थ ने मेरा और गाउंवालों का बहुत ख्याल रखा, बहुत भला किया, ये मैंने खुद अपनी आखों से देखा, लेकिन हमारे समाज में पप्पु यादर जैसे राक्षिस को बिल्कुल जगा नहीं मिलनी चाहिए, मेरी जैसे लड़कियों की रक्षा करना औ पर गाउं की लोगों का भला करना, बच्चियों को पढ़ाना, ये बिल्कुल भी छोटी बात नहीं है, ये तो बहुत ही गर्व की बात है चुनाओ के समय हुए बंबलास्ट के केस में सिधार्थ और उनके दोस्तों को बाइज़द बरी किया जाता है और इसी केस में पुर्शुत्तम यादव, उर्फ पप्पु यादव प्रथम दोशी पाया जाता है दूसरा दोशी जनारदन बेंकट राव, उर्फ जिद्दी नानी इन्हें कानून के हिरासत में लेने का फैसला सुनाया जाता है और साथ ही जिधार्थ का जेल से भागना, वरलक्ष्मी को किटनैप करना ये भी अपराद है इस केस में उन्हें बेल दी जाती है, अगले सेशन में अटेंड करने का ओर्डर है ये जीत सिर्फ मेरी जीत नहीं है, हम सब की है आज के सारे युवा विद्यार्थियों को मेरा एक संदेश है आईए, गुंडे राजनेताओं को मार मार के भागाएंगे अचानक इसे क्या हो गया इतना वक्त नहीं है, गाड़ी रेडि कर, इसकी जान खतरे में है उठाओ जल्दी शफी, आखे खोल, आखे खोल शफी, मेरे सामने देख तुझे कुछ नहीं होगा, आखे खोल मुझे देख, देख, भाल लक्षभी दे रही है शफी, आगे खोल, तुझे कुछ नहीं होगा शफी कुछ नहीं होगा, तुछे, बोला ना काड़ी निकाल, चल्दी, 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 चल्दी अवे जिन्दा है कि बच गिया, तिर वही नहीं, तुम सब लोगों का वही आहल होगा, अब देख रहा, बर्म को चारा बना के मुझ्ते खेले हो ना, अब देख मैं तेरे साथ कैसी कहलता हूँ, इम्मत तो आजा सिर्फ उसके जान उपर जानी चाहिए, वो उपर नहीं आना चाहिए, मार दो उसे, बहुर्थ हिम्मत आ गई है तेरे अंदर क्या मैं तेरा रेप नहीं कर सकता, या उसे जान से नहीं मार सकता, ठीक है, उसको मार के और उसकी लाश के सामने ही, हम स्वागरात मनाएंगे मार टार्व तेरे अंदर के अंदर पता रव झाल के जार के जाएंगे तब पता है जाएंगे एहह सपड़ करें कón नवज़ करें एकन बैद एच एकन इसकेश करें लिए करें अड़कम कर दो हाँ! ड़ दोलो दोल म distintos दोलने किया डेख्चित भीजयरों ça लों हाँ! क्टोब गजयरों gonna! मुदोरों लोहाँ, कुर्फे कुर्फे! कुर्यर नॉँआ कि अर था हम दोका skुण का ड़ सुचित । कि अर्चेश की के लिगने तो हम फल वा इंहार इं quests युद्ध करना ही पड़ेगा रावन को ठिकाने लगाने के लिए राम बनना ही पड़ेगा पो ऩा प्वबान यवारी थे राम के लिका रावन के लिए हूٰ हुआ है और नहीं हुआ है है कि अजय के सांगा हुई थे ब Shape कि अजय के राने कि अाने कि अजय क्वे ब framework हन्हो और दो अन्हो है जो फिर को हो फिर कि अहां पर रहाँ है कि अहां … अर है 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 वज अर दिक मैं जब मैं हुआ है जुट है उक हृ Specs दो जब मैं हुआ है मताना मताना सामने मताना वर्रा गराग उड़ दूगा इसका मैंने बोराना मताना फेक दूगा इसे घर जाना तुम मर जाओगे बेग मर जाओगे तुम दौनो करताब, बोलाना करताब कि करताब कि एग दुम जूगऽे आाओगे ळिस्थरमौ तなんだ ध कि थेज़ हम भाव चल रखत जिए रखत रखत आफ ο अ अ अ अ आफ ऊफ उस भाव जर वर आ'll अः आफ हुई वाच Für मारनमत, मारेगा तो तू भी मेरी तरह गुंडा बन जाएगा, का था ना कि गुंडों को निकाल के फेकता हूँ, अब तुमें भी उस, गुंडे में एक बनना है तो आजो, आओ ना, मारो, मारो, अरे इस देश से राजा मी गए, प्रिटेश वाले भी चले गए, जमिन्दार लेकिन मैं अब भी हूँ, कुंडों का राज्य है यह, हमारा कोई कुछ भी नहीं बिगाड सकता है, अबे आना, मार, अबे मार ना, अरे तुम तो आस तीन के सांप निकले, मुझे ही मार दिया बे, सांप से खेलने वाला सांप काकने जहीं मरता है, ऐसा सुना है, तुम्हारी मौद भी बिल्कुल वैसी ही है, क्यार से साला कहकर बुलाते थी, इसलिए एक एहसान करूगा, तुम्हें अपने ही हाथो से, मार दिया, वे, जिन्दगी में दुश्मन नहीं होने चाहिए, अपने दुश्मन जीजाजी को तो मैंने मार दिया, मगर मेरा आसली दुश्मन तु है, जब तक तुझे नहीं मारूगा, दुश्मन खत नहीं होंगे, दुश्मन टुश्मन तुश्मन गॉवर धिर्ली जीत कर सीट पायो, अपने मेरा, तुवारे लिए , नहीं चाहिए, क्या, ठीक है, या या ये पॉलिटिक्स्में ये सब सब्स्मान करने का ड्रामा है, अज है नहीं था होता रहता है ना लेकिन तुम लोग अकेले पार्टी में क्या करोगे असेमली में मेरे साथ जॉइन कर लो दोनों साथ मिलके बैटिंग करेंगे यह आखिर काली का चला गया काली मेरा डेप्यूटी मिनिस्टर है मैं उसे एसेमली से निकाल दूगा और तुमें उसकी जगा पर रख लूगा और देखना हम दोनों मिलके आने वाले जनरल इलेक्शन में जीट जाएंगे चुटकी बजाएंगे यह काम होगा है चुटकी बजाना बनकर मुद्दे की बा एक दो तीन से पेटने भरेगा ना तुम्हें तो करोड़ों की आदत है अजय सुन अंदर जाते हैं देश के लिए बहुत काम करने है और मिलेंगे निता जी वहां का जा रहे हूं यहां चलो कहां डादी के पास लेकिन क्यों चादी का मूरत निकालना है और कोई काम नहीं है क्या नए है अब चलो है